फाइनली करण को याद करते हुए प्रीता ने डिसाइड कर लिया है अपनी बहुओं के लिए शादी का लुक। लेकिन अब ये देखना बेहद दिलचस्प होगा और इंटरेस्टिंग भी होगा कि किस तरीके से जब प्रीता को पता चलेगा कि जिस तरीके से वो राजवीर के शादी के लिए एक्साइटेड हो रही है, वैसे ही शौर्य भी उसी का बेटा है और दोनों बेटों की वो शादी साथ में कर रही है। लेकिन साथ ही ये भी अभी प्रीता को नहीं पता कि उसके घर में एक बहू नहीं बल्कि दो बहू आने वाली है। वेल तो चलिए देखते हैं आप सभी का मनपसंद सीरियल kundali bhagya के आने वाले एपिसोड में और क्या कुछ नया ट्विस्ट आने वाला है। हालांकि हम सभी ने पिछली एपिसोड में देखा था कि किस तरीके से जो प्रीता रहती है उसे कहीं ना कहीं शौर्य पसंद आता है और वो बार बार राजवीर से कहती है कि तुम शौर्य को घर लेके आओ, नहीं तो मैं ऑफिस चलूँगी और फिर मैं उससे ऑफिस में मिलूंगी। लेकिन वही राजवीर है कि वो इस बात से बेहद डर रहा है कि कहीं करण के सामने उन दोनों का राज ना खुल जाए, क्योंकि अभी तक करण को भी नहीं पता कि जो राजवीर है उसी का बेटा है और अभी तक प्रीता को ये भी नहीं पता कि जो शौर्य है वो उसका बेटा है। आने वाले जो ट्रैक है उसमें इतने सारे ट्विस्ट है जो देखना आप सभी के लिए बेहद दिलचस्प होगा। वेल इस सीरियल का latest track भी सामने आ चुका है और ट्रैक में दिखाया जा रहा है कि फाइनली जो प्रीता रहती है वो रात में बैठ के करण के बारे में सोच रही होती है, उसकी याददाश्त धीरे धीरे आ रही होती है और फिर वो और उसी वक्त अपनी बहुओं के लिए शादी के लुक भी डिसाइड कर रही है और वो सारी चीज़ें इकट्ठा कर रही है अपनी बहुओं के लिए लेके एक एक चीज़ों का वो ध्यान दे रही है कि किस तरीके से वो अपनी बहुओं के स्वागत करेगी, किस तरीके से अपने बेटों के वो प्यार लुटाएगी। लेकिन क्या प्रीता को ये पता चल जाएगा कि शौर्य भी उसी का बेटा है और करण को ये पता चल जाएगा कि जो राजवीर है वो उसी का बेटा है? वेल, इस वीडियो पे आप सभी का क्या राय है हमें कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसे ही अपनी फेवरेट एक अपडेट जानने के लिए देखते रहे FilmiBeat और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहाँ भी हमारे चैनल को जरूर फॉलो करें।